सो हेलो एवरीवन, तो सी जी एल मेंस को फ़तेह करने के बाद अब हमारी बारी है दिल्ली पुलिस की। तो वैसे तो मैंने कुछ अलग से सोचा नहीं था दिल्ली पुलिस को करवाने के लिए, बट बहुत सारे मैसेजेस रिसीव हुए, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में मैंने चेक किया तो बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बोला कि सर दिल्ली पुलिस के लिए भी कुछ करवाइए, सिर्फ हमारे लिए एग्जाम के लिए बस दस से पंद्रह दिन बाकी हैं। तो कंसिडरिंग कि अब सिर्फ आपके एग्जाम के लिए दस दिन बाकी है, तो लास्ट के दस दिन में आप ऐसा क्या कर सकते हैं, फिर मैं आपके लिए ऐसा क्या कर सकता हूँ कि जीके में बहुत आपका मार्क्स जो है स्कोर बूस्ट हो जाए, because Delhi police में जीके एक मेजर पोर्शन है, ठीक है, और जीके बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा आपके सिलेक्शन में। तो देख लेते हैं क्या कैसे आप हेल्प ले सकते हैं इस चैनल से दिल्ली पुलिस के रिगार्डिंग। पहली बात तो ये है कि मैंने काफ़ी लोग फॉलो भी कर रहे होंगे, काफ़ी लोग जानते भी होंगे, मैंने PYQ part 2 series करने के लिए बोला था। ये वो सीरीज़ है जो PYQ part 1 मैंने करवाया था सीजीएल के लिए, सीजीएल 2023, जो कि ख़त्म हो चुका है सब कुछ, है ना, और आपने रिजल्ट भी देख लिया कैसा क्या रहा। PYQ part 2 series ये मैंने स्टार्ट की थी सीपीओ के लिए, स्टेनो के लिए और सीजीएल टीयर 2 के लिए, ठीक है, और तीनों में अपना कमाल उसने दिखा दिया है, ये भी आप लोग जानते हैं, ठीक है। इसी वजह से मैं टेलीग्राम पे स्क्रीनशॉट भी शेयर करता रहता हूँ, स्टूडेंट्स का जो ओपिनियन है वो भी शेयर करता रहता हूँ, ताकि आपको एक फेथ रहे कि हाँ आप सही डायरेक्शन में चल रहे हैं, ठीक है। तो PYQ part 2 series एक तो ये है, मैंने आपको करने के लिए बोला था। फिर मैंने लास्ट के टाइम पे ही सीजीएल मेंस के लिए रिवीजन करवाने के लिए मैंने One Shot Lectures लिए थे, ऑलमोस्ट सभी सब्जेक्ट्स के लिए थे। जैसे कि मैं बात करूँ पॉलिटी भी मैंने लिया था, मैंने ज्योग्राफी का भी One Shot लेक्चर लिया, मैंने साइंस के तीनों जो आपके सब्जेक्ट्स होते हैं physics, chemistry, biology, modern history का लिया, पूरे तीनों हिस्ट्री का नहीं लिया, मेडिवल और एंशिएंट का, सिर्फ मॉडर्न का ही लिया पाया था ड्यू टू टाइम स्कार्सिटी, और इकोनॉमिक्स का भी, ठीक है। ये एक तो One Shot Lectures मैंने लिए हैं, ये तो वो है जो अभी तक इस चैनल पे पड़ा हुआ है, और इसके अलावा भी कुछ है, और वो है टेलीग्राम पे क्विजेस, ठीक है। टेलीग्राम पे डेली बेसिस पे क्विज होती है आपकी, मॉर्निंग पे होती है जीके की, और क्योंकि कंसिडरिंग आपका दिल्ली पुलिस में कंप्यूटर का भी एक सेक्शन रहता है और वो भी एक मेजर रोल प्ले करेगा आपका सिलेक्शन में, तो कंप्यूटर की भी क्विज आपकी स्टार्ट हो चुकी हैं, ठीक है। काफ़ी सारी I think पिछले पाँच छः दिनों से आपकी कंप्यूटर के भी क्विजेस चल रही हैं, वो इवनिंग टाइम में होती है, मॉर्निंग में होती है जीके की, इवनिंग में होती है कंप्यूटर की, ठीक है। ये तो इस, इसमें से मैक्सिमम लोग, आप में से मैक्सिमम लोग इन चीज़ों का भी फ़ायदा उठा रहे होंगे या फिर उठा रहे हैं, कंसिडरिंग कि आपने ये सब भी नहीं देखा, ठीक है। अब इसके अलावा ये तो अभी पड़ा हुआ है, अब आगे क्या होने वाला है, जो लास्ट के टेन डेज़ हैं इसमें डेली बेसिस पे सिर्फ आपको एक वीडियो मिलेगा, वो रिकॉर्डेड वीडियो रहेगा, ठीक है, यहीं इसी यूट्यूब चैनल पे आपको मिलेगा, और वो वीडियो में 25 क्वेश्चन रहेंगे। जैसे कि PYQ हम लोग सीरीज़ में करते आ रहे थे, 25 क्वेश्चन और एक क्वेश्चन का पूरा हम लोग पोस्टमार्टम कर देते थे, पूरा हर चीज़ उसको लेके जान लेते थे, सारी चीज़ें रिकॉल कर लेते थे, because GK में इतनी सारी चीज़ें हैं, अगर हम सारी चीज़ें रिकॉल नहीं करेंगे बार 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 तो वहाँ पे हम चीज़ें मिस आउट कर सकते हैं, फिर वो इफेक्टिव तरीका नहीं होगा रिविजन का अगर हम बार बार चीज़ों को इंटरलिंक करके याद नहीं करेंगे, रिकॉल नहीं करेंगे तो। क्लियर?
तो ये चीज़ें तो अभी अभी मैं आपको बताऊंगा किसको क्या कैसे करना है, ठीक। पहले समझ लीजिए कि क्या है और क्या आगे होने वाला है। तो अगले दस दिन तक ये होने वाला। बाकी तो जब आपका एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा फोर्टीन से, तो फिर मैं आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी देने वाला हूँ। और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन में भी आ, मैंने एक्सपीरियंस किया है कि जो मैंने, चाहे वो सी जी एल हो, सी पी ओ, मैंने सिर्फ एक ही वीडियो दिया था सी पी ओ में, और उसके <laughs> अगले शिफ्ट में कितने क्वेश्चन आए थे आप में से मैक्सिमम लोगों को पता होगा, ठीक है, कितने क्वेश्चंस आए थे। तो वो मैं आपको जब फोर्टीन से एग्ज़ाम स्टार्ट होगा तो मैं आपको वो दूंगा कि जो भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होंगे। लेकिन अभी के लिए जो आगे आने वाले दस दिन हैं उसमें बस एक वीडियो आपको मिलेगा अभी के लिए, और उसमें ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस करेंगे और वो किस तरह, ये किसी को मिस नहीं करना है। अब किससे किसको क्या कैसे करना है वो समझ लीजिए। ये जो एक वीडियो आएगा जिसमें हम लोग ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस को करेंगे, ये किसी को मिस नहीं करना है, ठीक है, ये तो करना ही करना है सबको, ठीक है। हो सकता है कि आप इस चैनल पे पहली बार आ रहे हो, इस वीडियो को देख रहे हो, आपने ना तो P Y Q part two series के बारे में कुछ किया, ना तो टेलीग्राम क्विजेस की, ना तो One Shot Lectures किए। अब कैसे क्या करना है वो समझ लीजिए। टेलीग्राम क्विजेज आप मिस नहीं कर सकते हैं, उसको आपको डेली बेसिस पे अटैम्प्ट करना है। बहुत ज़्यादा इसमें क्योंकि टाइम लगता नहीं है और डेली बेसिस पे कंसिस्टेंसी मेंटेन करके रखेंगे तो आराम से इसको तब करना है। अगर आपकी मिस हो गई हैं तो पिंड जो Parmar SSC टेलीग्राम है वहाँ पे पिंड कमेंट में जाइएगा, वहाँ पे जीके की भी मिल जाएंगी डे वाइज, कंप्यूटर की मिल जाएंगी डे वाइज। तो उनको तब अटैम्प्ट करिए जब आपको पढ़ने का मन नहीं हो रहा है, थोड़ा बोर हो गए हैं, तो फन वे में उसको अटैम्प्ट कर लीजिए क्विजेस को। फन वे में अटैम्प्ट करना ये नहीं कि कोई क्वेश्चन गलत हो गया ठीक है गलत हो जाने दो, नहीं, उसमें जो भी लर्निंग हो रही है उसको कहीं अलग से शॉर्ट नोटबुक या फिर जहाँ पे भी आप अपने नोट्स बनाते हैं जीके के, वहाँ पे उसको लिखिए, उसको रिवाइज करके। मैं आपको बता रहा हूँ यहीं से क्विजेज, यहीं से जब आपका एग्जाम होगा ना दिल्ली पुलिस का, तो यहीं से आपको डायरेक्टली कुछ काफ़ी सारे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो इस वजह से क्विजेस को मिस मत करिएगा। और level of questions, quality of questions जो लोग अटेम्प्ट करते हैं वो लोग जानते हैं, ठीक है, जीके की और कंप्यूटर की। तो पूरी पिन में से चेक करिएगा, उसमें डे वाइज सब कुछ टेलीग्राम क्विज में आपको वो अटेम्प्ट करनी है। और कब अटेम्प्ट करनी है वो बता दिया, जब आपका मन नहीं हो रहा पढ़ने का, थोड़ा सा बोर टाइप फील कर रहे हैं तब, ठीक। और इसी से उसमें कंसिस्टेंसी मेंटेन करके मैं चल रहा हूँ क्विजेस में, ताकि एक भी दिन का ब्रेक ना हो, ठीक। ये चीज़ हो गई। अब P Y Q part two और वन शॉट करनी है, किसको नहीं करनी वो समझ लीजिए। देखिए अब मुझे नहीं पता कि आपके बाकी सब्जेक्ट्स कैसे हैं, ठीक है, यही मैं पहले भी एडवाइस करता था मेंस के लिए भी कि अगर आपने सारा कुछ कर रखा है then निट्टो वो करो, या फिर अगर आपने नहीं कर रखा है तो बाकी सब्जेक्ट्स को भी देखो, because बाकी सब्जेक्ट्स भी इंपॉर्टेंट है। दिल्ली पुलिस में तो जीके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस वजह से और थोड़ा सा स्टूडेंट्स का कंसर्न रहता है जीके को लेके, तो ये तो आपको करना ही करना है, ठीक। One Shot Lecture क्या है, ये आपको तुरंत तुरंत तो नहीं, लेकिन हाँ जैसे कि पॉलिटी I think six hours में, ज्योग्राफी फाइव आवर्स में, फिजिक्स तीन घंटे में, केमिस्ट्री भी तीन घंटे में, बायो चार घंटे में, इस तरह से एक पूरा आपका सब्जेक्ट का रिवीजन हो जाएगा। तो अगर आप इन्हें कर सकते हैं तो इसको कर लीजिए, ठीक है। इसको अगर आपके पास टाइम है तो P Y Q part two series की प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसको आप कर लीजिए। जितना आपके पास एक्स्ट्रा टाइम इसको करने के बाद और टेलीग्राम क्विजेज अटेम्प्ट करने के बाद, ठीक है, और ये और बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं उनको मैनेज करने के बाद अगर आपके पास टाइम बचता है देन आप P Y Q part two series के कर सकते हैं। अब ऐसा नहीं कि आपने कोई जैसे कि P Y Q part two series में फॉर एग्जांपल मान लेते हैं, एग्जैक्टली तो मुझे नहीं पता, जैसे मान लेते हैं कि पंद्रह लेक्चर्स हैं, ठीक है, तो ज़रूरी नहीं कि पंद्रह कंप्लीट करेंगे तभी उसकी आपको एकदम पूर्ण तरह से आपको कुछ ऐसे मोश वो एकदम एनलाइटनमेंट मिलेगा, नहीं, जितने आप लेक्चर्स कर पाएँ। वैसे तो इसमें मैंने खुद रिवीजन भी करवाया है, I R S session करके, इंटेंस रिवीजन सेशन करके, आप उनको भी देख सकते हैं। आपको लगता है कि आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आप सारे लेक्चर्स देख पाएंगे देख पाएंगे तो I R S session देख सकते हैं। इसमें मैंने सारे लेक्चर्स का बहुत ही तेज़ी के साथ रिवीजन करवाया, तो उतनी तेज़ी अगर आप हैंडल कर सकते हैं तो आप I R S session कर लीजिए। मैं कोशिश करूँगा कि सारी जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो सारी चीज़ें, ठीक है। अब ये जो वीडियो है आपको इवनिंग के टाइम पर मिला करेगा, शाम के टाइम पे रिकॉर्डेड फॉर्मेट में, तो इसमें आप कंसिस्टेंसी बना लीजिए, टेलीग्राम क्विजेस में कंसिस्टेंसी बना लीजिए, ठीक। सिंपल सा प्लान है, बट इसको कायदे से दस दिन आप फॉलो करिएगा और आपका मार्क्स या फिर जो स्कोर बूस्ट करवाने का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो मेरा है। और एक चीज़ कि काफ़ी लोग जो बैच है, है ना, परमार जी के बैच है कि उसमें भी हो सकता है आप एनरोल हो, तो उसकी आप क्लासेस अगर आपने कर रखी है तो उसको रिवीजन करिए, फिर कहीं से आपने और पढ़ रखा है, किसी बुक से पढ़ रखा है, किसी टीचर से पढ़ रखा है, उसको रिवाइज़ करिए। सबसे पहले तो ये इंपॉर्टेंट होता है कि जो आपने कर रखा है, जिसमें आपने इतना टाइम दिया है, इन्वेस्ट किया है, उसको रिवाइज़ करिए, नहीं तो फिर वो आपका टाइम एकदम वेस्ट मानिए फिर अगर आपने उसको रिवाइज़ नहीं किया। भले आप वन शॉट ना कर पाएँ, लेकिन जो भी आपने पहले पढ़ रखा है, चाहे Parmar GK बैच या फिर कहीं और से आपने बैच लिया था या फिर कहीं बुक से, उसको पहले रिवीजन करिए। ये मिस मत करिए टेलीग्राम क्विजेस। और ये जो आने वाली दस दिनों तक दस वीडियोज़ हैं, दस वीडियोज़ में यानी कि आप मान सकते हैं ढाई सौ से तीन सौ हो सकता है मैं आगे बढ़ा दूं अगर अब मुझे लगा बढ़ाने की ज़रूरत पड़ी तो, और फिर भी ढाई सौ क्वेश्चन, ढाई सौ में आप देखिएगा मैं आपको कितना क्या करवा दूंगा। बस आप रेगुलर रहिएगा, कंसिस्टेंट रहिएगा। और जैसे मैंने बैच की अभी चर्चा करी तो बैच में सारी चीज़ें हो रखी हैं एक्सेप्ट स्टैटिक जीके और हिस्ट्री, ठीक है, स्टैटिक जीके और हिस्ट्री मैं और मॉडर्न हिस्ट्री का देखिए, स्टैटिक जीके और हिस्ट्री, तो मॉडर्न हिस्ट्री तो देखिए आप आ, वो वन शॉट मैंने लेक्चर डाला उससे कर लीजिए। मेडिवल हिस्ट्री की एक पीडीएफ शेयर करी थी मैंने सीजीएल मेन से जस्ट पहले, दो दिन पहले एग्जाम के, उसको कर लीजिएगा, ठीक है। स्टैटिक जीके की रही बात कल से, यानी फ्रॉम टुमारो, अब हो सकता है कि आप कल ही ये वीडियो को देख रहे हो, यानी कि फोर्थ नवंबर से, चार नवंबर से, क्योंकि बैच में स्टैटिक जीके मैं करवाने वाला हूँ, तो आपको वो क्लास जो टेन ए एम पे इलेवन ए एम पे होती थी, अभी वो उसका टाइम थोड़ा सा चेंज करके सुबह दस बजे हो सकता है आगे चेंज हो जाए, लेकिन कल की क्लास यानी चार नंबर की सुबह दस बजे रहेगी, लाइव रहेगी। वैसे मैं इसको हटा देता हूँ, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि देखते हैं जैसा आपका रिस्पॉन्स रहता है, लेकिन इसको आप लाइव अगर अटेंड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो स्टैटिक जीके में जो मैंने सोच रखा है कि आपका दिल्ली पुलिस से पहले मैं आपको ख़त्म करवा दूँ। जैसे कि कल हम लोग का टॉपिक रहेगा क्लासिकल डांस, फिर फोक डांस, इस तरह से सारे स्टैटिक जीके के भी हमारे टॉपिक्स हो जाएंगे और वो दिल्ली पुलिस एग्जाम में आपको इक्वली हेल्पफुल बेनिफिशियल रहेंगे। ठीक है, तो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं कैसे क्या करना है। अब आप पे डिपेंड करता है आप कैसे अपने टाइम को मैनेज करते हैं। मुझे नहीं पता आपके पास दिन में कितने घंटे हैं, कैसे बाकी आपके सब्जेक्ट्स हैं, वो आपको अपने हिसाब से करना है। मैंने सारे प्रोज और कॉन सारी चीज़ें कैसे क्या करनी है मैंने आपको बता दी है। इसके अलावा अगर किसी का कोई और डाउट है, मुझे पता है डाउट बहुत सारे हैं लोगों के, जैसे सी जी एल दो हज़ार चौबीस के लिए बैच के रिगार्डिंग बहुत सारे डाउट हैं, तो ये मैं अलग वीडियो में कवर करूँगा। इस वीडियो को सिर्फ दिल्ली पुलिस तक ही सीमित रखते हैं और जो कमेंट है आपके वो अभी आप दिल्ली पुलिस तक सीमित रखिएगा। मुझे पता है सी जी एल दो हज़ार चौबीस या फिर आगे सी एच एस एल दो हज़ार चौबीस यानी दो हज़ार चौबीस के एग्जाम्स के लिए जीके के बैच की बहुत डिमांड करे थे। वैसे तो मैंने इसके रिगार्डिंग टेलीग्राम पे सारी चीज़ें बता दी थी, बट फिर भी मैं इसको लेके एक अलग से वीडियो बना दूंगा ताकि उसको लेके कुछ ज़्यादा कन्फ्यूजन ना रहे कि सर करंट बैच में एनरोल करना है या फिर जो अगला वाला बैच आएगा नवंबर लास्ट में उसमें हमें करना है, तो वो सारी चीज़ें मैं अलग वीडियो में क्लियर कर दूंगा। बाकी और कुछ आपका डाउट है, कुछ डिमांड है तो आप कमेंट सेक्शन में रख सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि जिस जैसे कि हम लोगों ने सी जी एल फोड़ा, C P O, steno, M T S, E P F O, D D A सारे एग्जाम्स में not even a single exam जिसमें हम लोगों ने चीज़ें करी हों और उसमें चीज़ें उसका आउटपुट ना मिला हो, हमें बहुत भयंकर लेवल का आउटपुट मिला है। और वैसे ही दस दिन में मैं वही सेम लेवल ऑफ आउटपुट खींचने की कोशिश करूँगा दिल्ली पुलिस में। ठीक है, बस आपको कंसिस्टेंट रहना है और मुझे नहीं लगता है कि अब लास्ट के टाइम पे कुछ मोटिवेशन की ज़रूरत है, बिकॉज दस दिन में सबके लिए मोटिवेशन होता है। बट हाँ, ये है कि ज़्यादा एंग्शियस होने की ज़रूरत नहीं है, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है और जिस जो भी आप कर रहे हैं उस पर फेथ दिखाने की ज़रूरत है। जहाँ से भी आप कर रहे हैं फेथ दिखाने की ज़रूरत है, नहीं तो जो भी आप कर रहे हैं उस पर फेथ नहीं दिखाएंगे, आप खुद पे ही कॉन्फिडेंस लूज़ कर देंगे और उसका आपको एग्जाम में नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलेगा। ठीक, तो धन्यवाद सभी को और मिलते हैं अगले वीडियो में। कल हम लोगों का होगा सबसे पहले तो मॉर्निंग का जो स्टैटिक जीके का लेक्चर है और वो तो लाइव होगा, ठीक है, और जो शाम को आपको मिलेगा वो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में रहेगा, जो ये पच्चीस क्वेश्चन वाला वीडियो होगा। ठीक है, थैंक यू.